Hello everyone, welcome to the Learning Platter. हमारी प्रीवियस क्लास में हमने स्टार्ट किया था डेटा लिंक लेयर, ठीक है। ओएसआई मॉडल की डिफरेंट लेयर्स देखी थी हमने और उन उन लेयर्स में से प्रीवियस क्लास में हमने स्टार्ट की थी डेटा लिंक लेयर। एक जो मेन फंक्शन होता है डेटा लिंक लेयर का वो क्या होता है, एरर डिटेक्शन एंड करेक्शन। तो एरर डिटेक्शन और करेक्शन के लिए हमने देखे थे बहुत से मेथड्स, ठीक है। तो उन मेथड्स में से देखिए सबसे पहले हमारे पास डिटेक्शन में कौन कौन से मेथड्स हैं, पैरिटी बिट कोड, सीआरसी और चेकसम, ठीक है। ये तीन मेन मेथड्स आते हैं हमारे डिटेक्शन में। और करेक्शन में हम देखते हैं Hamming code. ऑल्दो जो Hamming code है उसमें हम डिटेक्ट भी कर रहे हैं और करेक्ट भी कर रहे हैं, ठीक है। तो Hamming code को इस वजह से हम एरर डिटेक्शन एंड करेक्शन दोनों ही मेथड का, का नाम देते हैं, ठीक है। ये एरर डिटेक्शन और करेक्शन दोनों में ही काम आता है, ठीक है। तो पैरिटी बिट कोड और साथ में सीआरसी ये हमने प्रीवियस क्लास में डिस्कस कर लिए थे। नेक्स्ट अब हम डिस्कस करेंगे चेकसम, ठीक है। नेक्स्ट मेथड कौन सा डिस्कस कर रहे हैं हम, चेकसम। इस मेथड में क्या करना है हमने, जो भी हमारा डेटा है, ठीक है, जो भी हमारा डेटा है उसे एन बिट ब्लॉक्स में डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। एन बिट्स के डिफरेंट ब्लॉक्स में क्या करेंगे, डेटा को डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो हमारे एन बिट्स थे, सपोज यहाँ पे आपके पास एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर बिट्स हैं और उन्हें हम एट एट बिट्स के डिफरेंट थ्री ब्लॉक्स में क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। डिफरेंट थ्री ब्लॉक्स में हमने क्या किया, एट बिट्स को डिवाइड कर लिया यहाँ पर, ठीक है। Then हमने क्या करना है, जो ये हमारे थ्री डिफरेंट ब्लॉक्स बन गए, इन थ्री डिफरेंट ब्लॉक्स को हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम थ्री डिफरेंट ब्लॉक्स को क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं, ठीक है। ये हमारा थ्री बाइनरी नंबर्स हैं सपोज, ठीक है। तो ये थ्री डिफरेंट बाइनरी नंबर्स हो गए और इन तीनों को हमने क्या किया, ऐड कर लिया। ऐड करने के बाद हमारे पास जो भी नंबर आया, ठीक है, जो भी नंबर आया उसमें यहाँ पे भी कुछ और भी कैरी आ रहा होगा, ठीक है। तो थ्री नंबर्स हैं यहाँ पे, वन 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 है, that means last ही अगर हम इस वाले बिट की बात करें तो यहाँ पे हमें वन जीरो जीरो मिलने वाला है, ठीक है। वन जीरो जीरो मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे वन जीरो जीरो मिला तो हमने जीरो तो यहाँ एज it is रखा और जो टेन था बाकी का वो क्या किया, फर्दर इसी नंबर में ऐड कर दिया, ठीक है। जो रिजल्ट आया है इसी में क्या करेंगे, इस टेन को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, ठीक है। तो जो हमारे पास ब्लॉक है, ठीक है, जो भी हमारे पास डेटा का ब्लॉक है उसे क्या किया है हमने, कंप्लीट जो डेटा है उसे थ्री डिफरेंट बिट ब्लॉक्स में डिवाइड कर लिया। जितने भी ब्लॉक्स बनेंगे उतने ब्लॉक्स बना लेंगे, ठीक है। अब ब्लॉक्स बनाने के बाद उन्हें क्या करेंगे, ऐड करेंगे, ठीक है। डिफरेंट जो हमारे बाइनरी नंबर्स हैं इन्हें क्या करेंगे, ऐड करेंगे। सिंपल बाइनरी एडिशन करना है। देखिए वन जीरो जीरो क्या आ गया, वन, वन प्लस वन क्या आ गया, one zero, that is one, zero यहाँ आया, वन यहाँ, वन और वन क्या आया, जीरो, वन कैरी गया, वन और वन क्या आया, जीरो, वन कैरी गया, one one one, three ones हैं, that means one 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 यहाँ लिया, वन कैरी गया, one one one, three ones हैं तो वन आया, वन कैरी गया, वन वन ज़ीरो और वन गया। ठीक है, अब अब फोर वंस हैं, फोर वंस क्या हो जाएँगे? One zero zero, four ones क्या बन जाएँगे? Four, that is one zero zero. अब वन ज़ीरो ज़ीरो क्या होगा? ज़ीरो यहाँ लिखा हमने और वन ज़ीरो हमारे पास नेक्स्ट कैरी जा रहा है। ठीक है, तो उससे हमने क्या किया फर्दर यहीं पे क्या किया, वापस से ऐड किया। ऐड करने के बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, एक अगेन नया बाइनरी नंबर आ गया। ठीक है, अब इस बाइनरी नंबर को, ठीक है, इस बाइनरी नंबर को आप क्या करेंगे, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे। ठीक है, इस बाइनरी नंबर का क्या करेंगे, वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे। ठीक है, जो भी हमारे पास ऐड करने के बाद नंबर आया है, इस नंबर का क्या लिया हमने, यहाँ पे वंस कॉम्प्लीमेंट लिया। ठीक है, ये वाला नंबर है, ठीक है, इसका क्या लिया, वंस कॉम्प्लीमेंट लिया। तो यहाँ नंबर था हमारा zero zero one one zero zero one one, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो क्या आ जाएगा number one one zero zero one one zero zero. ठीक है, तो ये हमारा क्या होगा, चेकसम होगा। ठीक है, ये नंबर क्या होगा, चेकसम होगा। अब आगे फर्दर जो हमारा डेटा है, ठीक है, डेटा के साथ ये चेकसम ऐड होकर कहाँ चला जाएगा, रिसीवर के पास चला जाएगा। ठीक है, ये ये जो डेटा था, ये हमारा डेटा वर्ड है। ठीक है, डेटा वर्ड में अब चेकसम ऐड होगा और ये किसके पास चला जाएगा, रिसीवर के पास चला जाएगा। फिर हम रिसीवर एंड पे चेक करेंगे कि क्या हमारा डेटा करेक्टली पहुँचा है या नहीं पहुँचा है। ठीक है, फिर हम डिटेक्ट करेंगे कहाँ पर, रिसीवर एंड पर। तो यहाँ पे एक बार दोबारा देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे थ्री डिफरेंट जो हमने ब्लॉक्स में डिवाइड किया, एट एट बिट्स ये हैं। ठीक है, तो एट एट बिट्स से उन्हें क्या करेंगे, सबसे पहला काम क्या करना है, इन्हें ऐड करना है। ठीक है, अब इन्हें क्या किया, ऐड किया। अब सेकंड नंबर पे जो भी कैरी आएगा उसे अगेन क्या करेंगे, उसी नंबर में आप ऐड कर देंगे। ठीक है, उसी नंबर में क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। थर्ड नंबर पे अब आप क्या करेंगे, जो भी यहाँ पे रिजल्ट आया उसका वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे। ठीक है, उसका क्या लेंगे, वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे। उसका वंस कॉम्प्लीमेंट लेने के बाद जो भी नंबर आया है हमारे पास, ठीक है, ये आपका क्या है, चेकसम है। ठीक है, ये कौन सा मेथड डिस्कस करें हम, चेकसम मेथड डिस्कस करें। ठीक है, अब जो हमारा रिसीवर के पास पहुंचेगा, ठीक है, अब रिसीवर के पास क्या पहुंचेगा, रिसीवर के पास पहुंचेगा ये डेटा वर्ड साथ में चेकसम, जो आपका क्या बन जाएगा, कंप्लीट कोड वर्ड बन जाएगा। ठीक है, वो क्या बन जाएगा, कोड वर्ड बन जाएगा। तो देखिए कोड वर्ड क्या होगा, ये जो तीन ब्लॉक्स थे आपके पास एट एट बिट्स के वो रहेंगे, साथ में चेकसम जो हमने कंप्यूट किया है यहाँ पे क्या है, one one zero zero one one zero zero. ठीक है, वो साथ में क्या हुआ, ऐड हो गया। ठीक है, उसे हमने अपेंड कर दिया लास्ट में, और ये आपके पास रिसीवर के पास पहुँच जाएगा। तो रिसीवर क्या रिसीव करेगा, ये वाला कोड वर्ड रिसीव करेगा। ठीक है, अब रिसीवर एंड पे, ठीक है, अब रिसीवर एंड पे क्या होगा, चेकिंग होगी। ठीक है, अब यहाँ से तो हमने भेज दिया, अब रिसीवर एंड पे दोबारा से चेक करेंगे हम तभी पता चलेगा कि उसमें कुछ एरर तो नहीं है। ठीक है, तो अब वापस से जब भी हम सीआरसी मेथड देखते हैं तो भी उसमें भी हम क्या कर रहे थे, वापस से चेक कर रहे थे कि डिवाइड करके देख रहे थे कि अभी रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है, तो इसका मतलब जो हमारा कोड है, जो डेटा है वो एरर फ्री है। ठीक है, अगर वापस रिसीवर के एंड पे डिवाइड करने पे ज़ीरो आता है तो हमारा जो डेटा होता है, मतलब जो रिसीवर ने रिसीव किया वो क्या है, एरर फ्री है। अब इस यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, चेक करेंगे। ठीक है, रिसीवर के एंड पे भी अब यहाँ भी हम चेक करेंगे, तो देखिए कैसे चेक करेंगे। जो इसके पास अब ये डिफरेंट ब्लॉक्स आ गए, ठीक है, ये डिफरेंट फोर ब्लॉक्स हो गए, थ्री थे एक्चुअल डेटा के और अभी टोटल करके इसके पास कितने हो गए हैं, फोर हो गए हैं। ठीक है, तो ये क्या करेगा, इन चारों को अब क्या करेगा, ऐड करेगा। ठीक है, इन चारों को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। इन चारों ब्लॉक्स को ऐड करने के बाद यहाँ पे देखिए हमारे पास क्या आया, वन, then यहाँ पे वन, दो वंस है तो ज़ीरो आ गया। ठीक है, और वन कैरी चला गया। अभी यहाँ पे थ्री वंस है तो वन आया, वन कैरी चला गया। इसी तरह से क्या करेंगे, इसे ऐड कर लेंगे। ठीक है, जब हमने ऐड किया, ठीक है, इन सभी को ऐड किए तो हमारे पास एक नंबर आ गया। ठीक है, ये बाइनरी नंबर आ गया। अब यहाँ पे भी देखिए one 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 one, five ones हैं। ठीक है, कितने वंस हैं, फाइव वंस हैं। फोर वंस का हमने देखा था क्या बनेगा, वन जीरो जीरो बनेगा, और फाइव हैं तो क्या हो जाएगा, वन जीरो वन हो जाएगा। ठीक है, फाइव को आप बाइनरी में कन्वर्ट करके देख लें तो वो क्या हो जाएगा, फाइव वंस क्या हो जाएंगे, वन जीरो वन हो जाएगा। ठीक है, one five one zero one के इक्वल है, तो यहाँ पे हमने वन तो लिख लिया। अभी वन जीरो जो कैरी बचा है वो क्या करेंगे, वापस से ऐड कर देंगे। ठीक है, वो क्या करेंगे, वापस से ऐड कर देंगे। That means numbers को ऐड किया, जो भी आया, अभी जो रिजल्ट में यहाँ कैरी बचा उसको फर्दर हमने क्या किया, इसी नंबर में ऐड कर दिया। अब अगर हमारे पास one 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 आ रहा है, ठीक है, इसका अब आपने क्या लेना है, वंस कॉम्प्लीमेंट लेना है। ठीक है, अभी इसका क्या लेंगे, वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे। तो अगर तो वंस कॉम्प्लीमेंट लेने के बाद ज़ीरो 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 आ जाता है, that means सभी ज़ीरोज आ जाती हैं, that means जो हमारा डेटा है वो क्या है, एरर फ्री है। और यहाँ पे अगर कहीं पे ज़ीरो नहीं आता है, that means जो हमारा डेटा है वो करप्ट हो चुका है, उस पर्टिकुलर बिट पे करप्शन हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा इस, ये रहेगा पूरा प्रोसेस चेकसम में। ठीक है, जो हमारा एरर डिटेक्शन कोड है, ठीक है, एरर डिटेक्शन कोड जो है हमारा चेकसम, उसमें हमारे पास इस तरह से पूरा प्रोसेस रहेगा। ठीक है, मेनली हम क्या कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं और फिर वही जो हमारा यहाँ पे कैरी है उसे फर्दर ऐड कर रहे हैं, then once complement ले रहे हैं, जो भी आ रहा है वो चेकसम बन जाएगा, वो ऐड होकर जाएगा डेटा वर्ड में, कोड वर्ड बन जाएगा कंप्लीट ये।
अब जो भी टोटल है, जो भी रिसीवर के पास पहुँचे, इन सबको क्या करेंगे, ऐड करेंगे। अभी यहाँ पे जो भी हमारे पास कैरी ओवर था उसे यहाँ पे फर्दर ऐड किया तो हमारे पास एक नंबर आ जाएगा। अब इस नंबर को हम वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे। वंस कॉम्प्लीमेंट में अगर सभी जीरोस आ जाती हैं that means जो डेटा है, जो रिसीवर ने डेटा रिसीव किया है वो एरर फ्री है। ठीक है, तो ये हमारा कंप्लीट रहेगा प्रोसेस चेकसम मेथड में। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए चेकसम मेथड में हम क्या कर रहे हैं, सेंड, सेंडर एंड पे क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं डेटा वर्ड को ग्रुप ऑफ एन बिट्स में, जहाँ पे एन रिप्रेजेंट करेगा आपका लेंथ ऑफ चेकसम। जितने ही जितने बिट्स में हम डिवाइड करेंगे, ठीक है, उत-, उतने ही चेकसम के बिट्स आएँगे। अगर हम एट बिट्स ले रहे थे तो एट ही बिट्स किसके आएँगे, चेकसम के आएँगे। ठीक है, एट बिट्स लेंगे तो एट ही बिट्स आएँगे, ऐड करके हम उतना ही रखेंगे, बाकी का हमने क्या करना है, वापस से ऐड कर देना है। ठीक है, तो जितने बिट्स रखेंगे उतने ही चेकसम के लेंथ होगी। नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, बाइनरी एडिशन करेंगे हम। ठीक है, और बाइनरी एडिशन के बाद जो भी कैरी होगा वो उसी में फा-, फाइनली ऐड कर देंगे, जो भी सम आया तो उसी में ऐड कर देंगे। Then हम वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे सम का, तो जो भी आउटपुट होगा वो क्या होगा, चेकसम होगा। अब चेकसम को हम एलएसबी में ऐड करेंगे, ठीक है, least as significant least significant bits add करेंगे। ठीक है, तो इधर नहीं ऐड करेंगे, जो भी हमारा डेटा है उसके इधर यहाँ पे लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स जो हैं वो बनेंगे चेकसम। ठीक है, वो उसमें हम ऐड कर देंगे डेटा वर्ड में चेकसम, ठीक है, लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट्स की जगह पर। ठीक है, तो नेक्स्ट रिसीवर एंड पे क्या करेंगे, सेम ही स्टेप हमने फॉलो करने हैं रिसीवर एंड पर भी। ठीक है, तो जो रिजल्ट आएगा अगर वो जीरो आ जाता है it means error नहीं है, नहीं है एरर, अदरवाइज आपकी एरर है और दोबारा से ट्रांसमिट करना पड़ेगा। ठीक है, तो देखिए इस तरह से क्वेश्चंस कई बार बनते हैं। Find the code word for the following four data items. ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या निकालना है, कोड वर्ड फाइंड आउट करना है। ठीक है, अगर चेकसम मेथड हमें बोला हुआ है चेकसम मेथड से करना है, तो देखिए यहाँ पे अलग-अलग हमारे पास क्या दिए हुए हैं, ये बिट्स दिए हुए हैं, नंबर्स दिए हुए हैं, जिसे हम पहले क्या करेंगे, बिट्स की फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे ताकि हम बाइनरी एडिशन कर पाए। ठीक है, तो इन्हीं स्टेप्स में से जो यहाँ पे हमने स्टेप्स डिस्कस किए हैं, कई बार इन्हीं स्टेप्स में से क्या होता है, क्वेश्चंस बन जाते हैं, क्वेश्चंस इन्हीं जगह से पूछ लिया जाता है। अगर क्वेश्चंस, क्वेश्चन बनता है, प्रैक्टिकली क्वेश्चन दे देते हैं तो इस तरह से आ जाएगा, और अदरवाइज थियरी वहीं से पूछी जाएगी जो हम डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जब हमने कोड वर्ड देखा है, यूजीसी नेट में जर्नली प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, एचएसएससी में तो एग्जाम होता है तो हो सकता है थियरी में से भी आ जाए।
तो देखिए हमें कोड वर्ड फाइंड आउट करना है और यहाँ पे ओ एक्स दिया हुआ है that means जो ये हमारा डेटा है ये किस फॉर्म में है, हेक्सा फॉर्म में है। ठीक है, किस फॉर्म में, हेक्सा फॉर्म में। और हम इसे क्या करेंगे, अभी कन्वर्ट करेंगे किसमें, डेसिमल बाइनरी फॉर्म में। तो देखिए यहाँ पे हम हमने थ्री को कन्वर्ट किया तो हेक्सा है तो फोर फोर बिट्स हम यूज करेंगे। ठीक है, zero zero one one, then four है zero one zero zero, five zero one zero one, zero one one zero. इसी तरह से ए बी सी सी के लिए कन्वर्ट किया, then zero two B C, after that E E E E, ठीक है, one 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 zero. F के लिए क्या हो जाता है, वन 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 वन। अब इन सबको क्या किया है हमने, ऐड कर लिया। यहाँ पे हमारे पास वन कैरी आया और उसे हमने क्या किया, फर्दर यहाँ पे ऐड कर दिया। ठीक है, उसे क्या किया, ऐड कर दिया वापस से। ठीक है, तो अब हमारे पास जो ऐड करके आएगा रिजल्ट वो क्या हो जाएगा, चेकसम हो जाएगा। ठीक है, अभी ऐड करके हमारे पास जो रिजल्ट आया, सॉरी उसका वंस कॉम्प्लीमेंट भी लेंगे। ठीक है, ऐड करके हमारे पास ये नंबर आ गया। ठीक है, ये बाइनरी नंबर आ गया, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो देखिए ये हमारे पास क्या आ गया, चेकसम आ गया। ठीक है, अब हमारे पास हो सकता है ऑप्शन बाइनरी में ना होकर ऑप्शंस जो यहाँ पे गिवन होंगी वो किसमें होंगी, हेक्सा में ही हो। ठीक है, तो हेक्सा में इसे कन्वर्ट कर लेंगे, फोर फोर बिट्स के क्या बनाएंगे आप, पेयर्स बना लेंगे। ठीक है, फोर फोर बिट्स के पेयर्स बना लेंगे और उन, उन्हें क्या कर लेंगे फिर हेक्सा डेसिमल में कन्वर्ट कर लिए, बाइनरी फॉर्म में इस तरह से कन्वर्ट कर लेंगे। ठीक है, तो बाइनरी से यहाँ पे कन्वर्ट कर लिया आपने और ये आपका क्या बन जाएगा, चेकसम बन जाएगा। ठीक है, ये फाइनली क्या आ जाएगा, चेकसम आ जाएगा। ठीक है, और वापस से इसी को ही अगर हम चेक करना चाहते हैं तो चेक कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पे अगर कोई भी आप बिट चेंज करेंगे, ठीक है, अगर यहाँ पे हम कोई भी बिट चेंज करेंगे तो हमारा रिजल्ट यहाँ ज़ीरो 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 नहीं आएगा। ठीक है, कोई भी एक बिट चेंज करेंगे तो जो रिजल्ट है वो चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो अगर ज़ीरो ज़ीरो आ रहा है that means कोई भी एरर नहीं है डेटा में, तो ये सक्सेसफुली जो हमारा था वही डेटा रिसीवर के पास पहुंच चुका है। ये हमने तीन मेथड्स डिस्कस किए थे एरर डिटेक्शन के, ठीक है, जिसमें हमने देखा पैरिटी बिट कोड, then हमने देखा सीआरसी, आफ्टर that checksum. ठीक है, ये तीन मेथड्स हमने देखे एरर डिटेक्शन में। नेक्स्ट हम देखेंगे एरर करेक्शन कोड। ठीक है, ये तीन कोड्स हमारे किस चीज के थे, एरर डिटेक्शन के। नेक्स्ट हमारा जो कोड है वो किसके लिए, एरर करेक्शन के लिए है। ठीक है, एरर करेक्शन के लिए हम Hamming code देखेंगे। उससे पहले देखते हैं हैमिंग डिस्टेंस क्या होता है। तो देखिए, Hamming distance between two words is the number of differences between corresponding bits. तो जितने बिट्स का डिफरेंस है दो नंबर्स के बीच में, ठीक है, अगर एक वन वन जीरो है और एक जीरो वन वन है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कितने बिट्स का डिफरेंस है इन दोनों में, वो क्या होगा, हैमिंग डिफरेंस होगा, डिस्टेंस। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये वाला जो बिट है ये डिफरेंट है तो वन का डिफरेंस हो गया, ये वन वन है सेम है, और ये जीरो है और यहाँ पे वन है, तो that means यहाँ पे हैमिंग डिस्टेंस क्या हो गया, टू हो गया। ठीक है, यहाँ पे हैमिंग डिस्टेंस क्या हो गया, टू हो गया।
तो ये इसी तरह से हम देखते हैं, देखिए ज़ीरो वन वन और ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो है, ज़ीरो है और ज़ीरो वन वन है तो यहाँ पे हेमिंग डिस्टेंस क्या बनेगा? टू बनेगा। ठीक है, क्या बनेगा? टू बनेगा। तो हम जनरली अगर हम देखें सिस्टम के थ्रू हम कैसे कैलकुलेट कर रहे हैं, एक्सॉर के थ्रू कैलकुलेट कर रहे हैं। तो अगर तो सिमिलर होंगे तो वो क्या जनरेट करेगा? ज़ीरो जनरेट करेगा। ठीक है, बिट्स अगर सेम होंगे तो ज़ीरो जनरेट करेगा, वन वन होगा तो भी ज़ीरो जनरेट करेगा। ठीक है, लेकिन अगर डिफरेंट होंगे बिट्स, ज़ीरो वन होगा या वन यहाँ होगा ज़ीरो यहाँ होगा, तो वो क्या जनरेट करेगा? वन जनरेट करेगा। ठीक है, तो उस केस में क्या जनरेट करेगा? वन जनरेट करेगा। तो यहाँ पे आ, जितने भी वंस आ जाएंगे हमारे पास तो वो क्या बन जाएगा? हमारा हेमिंग डिस्टेंस बन जाएगा। ठीक है, वो क्या बन जाएगा? हेमिंग डिस्टेंस बन जाएगा। तो यहाँ पे देखिए अगर ये नंबर्स हैं दो हमारे पास, तो यहाँ पे हमने जब इन दोनों को एक्सॉर किया तो हमारे पास थ्री वंस आ रहे हैं। That means three bits different है। अगर हम चेक करें तो ये वाला सेकंड बिट डिफरेंट है, then third same है और फोर्थ भी डिफरेंट है एंड फिफ्थ भी डिफरेंट है। ठीक है, तो यहाँ ये हेमिंग डिस्टेंस क्या बन जाएगा? थ्री बन जाएगा, क्योंकि थ्री वंस हमारे पास आ रहे हैं एक्सॉर करके। ठीक है, तो इस तरह से हम हेमिंग डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं। कई बार सिंपल ही क्वेश्चन आ जाता है, ये इस तरह से क्वेश्चंस आ जाते हैं कि हेमिंग डिस्टेंस टू नंबर्स में क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये दो नंबर्स आपको गिवन है और इनमें आपने हेमिंग डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। तो आप क्या करेंगे, या तो एक्सॉर कर लें, सीधा ही दो नंबर्स लिखें और एक्सॉर कर लें, अदरवाइज आप क्या कर सकते हैं, वन बाय वन चेक भी कर सकते हैं। ठीक है, वन बाय वन आप चेक भी कर सकते हैं, दोनों में से जो आपको ईजी लगे वो मेथड आप फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो जितने भी यहाँ पे डिफरेंट होंगे, तो देखिए फर्स्ट यहाँ पे सेम है, सेकंड डिफरेंट है। ठीक है, सेकंड डिफरेंट है, थर्ड सेम है, then fourth देखिए ये भी वन है, यहाँ पे फिफ्थ डिफरेंट है, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे वन है। ठीक है, ये हमारा डिफरेंट है। Then यहाँ पे वन है, वन है, फिर हमारे पास क्या है जीरो और यहाँ पे क्या है वन है। तो ठीक है, ये भी डिफरेंट है। Then zero है, यहाँ पे भी क्या है जीरो है। Then यहाँ पे वन है और यहाँ जीरो है, that means ये भी डिफरेंट है। Then one है, वन है, उसके बाद यहाँ पे वन है और वहाँ पर जीरो है। ठीक है, यहाँ पे जीरो है और वहाँ पर वन है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, काउंट करेंगे लास्टली तो हमारे पास कितने बिट्स डिफरेंट है, सिक्स बिट्स डिफरेंट है। तो यहाँ पे इन दो नंबर्स के बीच में, बाइनरी नंबर्स के बीच में हेमिंग डिस्टेंस क्या है, सिक्स रहेगा। ठीक है, तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चंस कई बार पूछ लिए जाते हैं। ये प्रीवियस ईयर्स में कहीं आया हुआ है, शायद यूजीसी नेट का ही क्वेश्चन है। ठीक है, तो इस तरह से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास कोड आ आता है Hamming code. ठीक है, तो ये क्या है, करेक्टिंग कोड है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो हमें समझना है प्रोसेस, then देखेंगे क्वेश्चन एक करके। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले तो देखिए जो हमारा डेटा वर्ड रहेगा वो क्या रहेगा, एम बिट्स का रहेगा और आर रिडंडेंट बिट्स हम ऐड करेंगे। ठीक है, और कोड वर्ड आपका क्या बन जाएगा, एम प्लस are बन जाएगा। ठीक है, कोड वर्ड क्या बन जाएगा, एम प्लस are बन जाएगा। तो अब देखिए अगर हम डेटा वर्ड डेटा वर्ड अगर वन बिट का है तो उसमें जो हम रिडंडेंट बिट्स ऐड कर देंगे वो कितने होंगे? टू होंगे, ठीक है। और कोड वर्ड कितना बन जाएगा? थ्री का बन जाएगा, थ्री बिट्स का बन जाएगा। अगर डेटा वर्ड टू बिट्स का है और रिडंडेंट बिट्स हमारे आ, कितने ऐड होंगे? फिर थ्री ऐड होंगे और कोड वर्ड कितने का बन जाएगा? फाइव का बन जाएगा, ठीक है। That means यहाँ पे हमें एक कंडीशन दी हुई है, इसके अकॉर्डिंग ही हमें क्या करना होता है, रिडंडेंट बिट्स का ये जो कंडीशन है ये सेटिस्फाई होनी चाहिए, इक्वेशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, ठीक है। उतने ही हम क्या करते हैं, रिडंडेंट बिट्स ऐड करते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास जो इक्वेशन है वो क्या है, two raise to power r must be greater than equal to m plus r plus one, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अगर हमारे पास वन डेटा वर्ड है, ठीक है, अगर वन है डेटा वर्ड, ठीक है, वन अगर डेटा वर्ड है तो यहाँ पे हम पहले तो वन पुट करके देखेंगे आर की वैल्यू, ठीक है, क्या पुट करके देखेंगे, आर की वैल्यू वन पुट करके देखेंगे। तो अगर हम वन पुट करते हैं two raise to power one क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। क्या two raise to power one, two क्या ग्रेटर है वन अगर यहाँ पे लेते हैं और यहाँ पे हमने क्या लिया है, आर क्या लिया वन, और यहाँ पे क्या है वन हमारे पास, m plus r plus one, ठीक है। तो ये क्या बना, क्या two greater than equals to है थ्री से, नहीं है। That means हम रिडंडेंट बिट्स वन नहीं ले सकते, ठीक है, वन के केस में हम रिडंडेंट बिट वन नहीं ले सकते। नेक्स्ट हम क्या ट्राई करेंगे, क्या आर की वैल्यू टू पे ये सेटिस्फाई होता है। तो अगर हम आर की वैल्यू टू लेते हैं तो ये लेफ्ट हैंड साइड में हमारे पास क्या आ गया, फोर आ गया, two raise to power two is four. Then we have क्या ये ग्रेटर देन इक्वल्स टू है, ठीक है, क्या एम की वैल्यू क्या है, वन ही है, और आर की वैल्यू क्या ली है हमने, टू ली है, और वन आ गई यहाँ पे वैल्यू, ठीक है। तो that means ये यहाँ पे हमारे पास फोर आ गया, तो ये इक्वल है, that means ये सेटिस्फाई करता है, तो आर की वैल्यू क्या ली हमने, टू ली। इसी तरह से हमारे पास डिफरेंट डेटा वर्ड्स के लिए क्या होता है कि ये आर की वैल्यू स्पेसिफाइड होगी, ठीक है। कैलकुलेट करके ये वैल्यूज हमने लिख ली कि कब ये सेटिस्फाई होगा, ठीक है, कब ये इनइक्वालिटी जो भी हमें गिवन है, ठीक है, तो ये कब सेटिस्फाई हो रही है उसके अकॉर्डिंग हमने क्या किया इस पर्टिकुलर डेटा वर्ड की बिट्स पर, ठीक है, अगर इतने बिट्स हैं डेटा वर्ड की तो इतने रिडंडेंट बिट्स रहेंगे, ठीक है। तो इस तरह से सबके चेक करके यहाँ पे लिख दिए गए हैं। तो देखिए अगर वन डेटा वर्ड होगा तो आर क्या होंगे, टू होगा, ठीक है, रिडंडेंट बिट्स कितने होंगे, टू होंगे, that means code word कितना बन जाएगा हमारा, थ्री बिट्स का बन जाएगा। Then अगर डेटा वर्ड टू है तो आर क्या रहेगा, थ्री रहेगा, और कोड वर्ड कितने बिट्स का हो जाएगा, फाइव बिट्स का हो जाएगा। Then अगर थ्री डेटा वर्ड है, थ्री are रहेंगे redundant bits, code word six का हो जाएगा। इसी तरह से हमारे पास कंप्लीट टेबल बन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास सिक्स अगर ये होंगे तो फोर आपके रिडंडेंट बिट्स होंगे और टेन आपके क्या हो जाएंगे, कोड वर्ड्स हो जाएंगे।
नेक्स्ट चलिए ये क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, Hamming code से रिलेटेड है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्या गिवन है, डेटा वर्ड गिवन है वन वन ज़ीरो वन। ठीक है, डेटा वर्ड क्या गिवन है वन वन ज़ीरो वन, तो ये एम की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, फोर हो जाएगी। ठीक है, फोर बिट्स हैं ये, तो एम की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर हो जाएगी। और कोड वर्ड्स, कोड वर्ड जो है हमारा वो कितने बिट का जनरेट होगा, सेवन बिट का जनरेट होगा। That means जो हमारे रिडंडेंट बिट्स हैं वो कितने हैं, थ्री हैं। ठीक है, फोर के केस में हमारे रिडंडेंट बिट्स देखिए क्या रहेंगे, थ्री रहेंगे। फोर के केस में रिडंडेंट बिट्स कितने रहेंगे, थ्री रहेंगे, और कोड वर्ड कितना हो जाएगा, सेवन का हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास जो कोड वर्ड है वो कितने का हो गया, सेवन का। जो हमारा डेटा वर्ड था वो फोर का, और जो रिडंडेंट बिट्स हैं वो कितने हैं, थ्री हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे हमने देखना है जो हमारा डेटा, पहले हम क्या करते थे, जो भी हमारा डेटा वर्ड था उसके एलएसबी पे या एमएसबी पे यहाँ पे इस तरह से कहीं पे हम ऐड कर रहे थे। लेकिन सबसे पहली बात यहाँ पे हम कहाँ ऐड करेंगे, यहाँ पे हम ऐड करेंगे लोकेशन के हिसाब से, पोजीशन के हिसाब से। ठीक है, तो देखिए अगर सेवन पोजीशंस हैं हमारे पास, one two three four five six and seven, तो हमने आर थ्री, ठीक है, थ्री रिडंडेंट बिट्स ले रहे हैं हम। ठीक है, रिडंडेंट बिट्स कितने ले रहे हैं, थ्री ले रहे हैं। तो सपोज ये हैं आर ज़ीरो, आर वन और are to. ठीक है, आर ज़ीरो, आर वन और are to, तो इन्हें कैसे, कौन सी पोजीशंस मिलेंगी सबसे पहले तो ये देख लेते हैं। तो जो जीरो है, ठीक है, जो हमारा आर ज़ीरो है उसको two raise to power zero, that means first location. Then two raise to power one, R one को कौन सी लोकेशन मिलेगी, second location. Then R two को कौन सी लोकेशन मिलेगी, two raise to power two, that is fourth location. ठीक है, तो यहाँ पे हमारे आर आर ज़ीरो कहाँ पे रहेगा, फर्स्ट लोकेशन पे, तो ये प्लेस मिल गया आर ज़ीरो को। Then second place मिल गया, सेकंड प्लेस किसे मिल गया, आर वन को, और फोर्थ प्लेस मिल गया हमारा are to को। ठीक है, ये लोकेशंस पे रहेंगे हमारे रिडंडेंट बिट्स, और जो बाकी कोड वर्ड है थ्री फोर पोजीशंस हमारे पास अभी वैकेंट है, वो कोड वर्ड आपका यहाँ पर आ जाएगा वन वन ज़ीरो वन। ठीक है, वो कोड वर्ड कहाँ पर आ गया, यहाँ पर आ गया बाकी चार पोजीशंस पर वन वन ज़ीरो वन। ठीक है, अब हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमने देख लिया कि कोड वर्ड कितने बिट्स का है और उसके अकॉर्डिंग हमने क्या कैलकुलेट किया कि आर क्या होगी। ठीक है, आर की वैल्यू कैलकुलेट की, फिर उन सभी आर्स के लिए हमने क्या कैलकुलेट किया कि क्या पोजीशंस होंगी, ठीक है, कौन सी लोकेशंस होंगी उनके लिए वो फाइंड आउट किया। अब हम क्या कैलकुलेट करेंगे, आर ज़ीरो, आर वन और are to की जो भी रिडंडेंट बिट्स हैं उनकी क्या वैल्यूज होंगी। ठीक है, नेक्स्ट क्या कैलकुलेट करना है कि इनकी क्या वैल्यूज होंगी। ठीक है, अब इनकी वैल्यूज के लिए हम क्या करेंगे, देखिए जैसे हम करते हैं ज़ीरो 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 लिखा, then zero zero, अभी थ्री बिट्स सेवन ही है तो हम टोटल थ्री बिट्स ले सकते हैं, और अगर इससे बढ़ जाएंगी आगे हो जाएंगे, ठीक है, टोटल बिट्स अगर इंक्रीज हो जाते हैं आपके सेवन से ज़्यादा हो जाते हैं तो आप फोर लेंगे। ठीक है, जब फिफ्टीन तक आपके कितने पॉसिबल हैं, फोर बिट्स में काम चल जाएगा। ठीक है, फोर अगर फिफ्टीन तक की वैल्यू है तो फोर बिट्स में काम चल जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, zero zero zero, then zero zero one, zero one zero, zero one one, then we have one zero zero, one zero one, one one zero and one one one. ठीक है, तो यहाँ पे आपने देखना है कि आर, ये आर ज़ीरो के लिए चेक कर रहे हैं, ये आर वन के लिए और ये आर थ्री के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आर ज़ीरो पे वन वन कहाँ कहाँ है, ये वाली लोकेशन पे है, इस लोकेशन पे है, इस लोकेशन पे है और इस लोकेशन पे है। तो ये क्या है वन, then ये क्या है थ्री एंड then ये क्या है फाइव और ये क्या है सेवन। ठीक है, वन थ्री फाइव सेवन यहाँ पर, यहाँ यहाँ है। ठीक है, तो आर ज़ीरो के लिए हम लिख लेते हैं, ठीक है, या आर वन के लिए लिख लेते हैं। ठीक है, आर वन बोल दें चाहे आर ज़ीरो बोल दें, तो इसके लिए कहाँ कहाँ पर है one three five and seven. ठीक है, ये ये लोकेशंस हैं। एंड then are one के लिए वन देखिए कहाँ कहाँ है, इस लोकेशन पर है, then इस लोकेशन पर है, फिर इसके बाद इस लोकेशन पर है और इस लोकेशन पर है। ये क्या है, टू है, then three है, then six and seven. So two three six and seven. Then R two के लिए कहाँ कहाँ पर है, देखिए फोर फाइव सिक्स सेवन, कहाँ कहाँ है, four five six and seven. ये लोकेशंस है जहाँ पर यहाँ पे हमें कहाँ क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है। ठीक है, अब इसके बेस पे हम क्या निकालेंगे, आर ज़ीरो, आर वन और are to की वैल्यूज निकालेंगे। ठीक है, चाहे आप R one, R two, R three बोल लें, चाहे ज़ीरो वन टू, ठीक है, किसी भी तरह से ले सकते हैं। ठीक है, वो मैटर नहीं करता है बेसिकली। ठीक है, यहाँ पे ज़ीरो वन टू ले लें, चाहे इसका सबस्क्रिप्ट वन टू थ्री ले लें, कुछ भी ले सकते हैं आप। Then देखिए हम आर ज़ीरो की वैल्यू जब कंप्यूट करेंगे तो हमारे पास क्या है, आर ज़ीरो की वैल्यू के लिए हमारे पास फर्स्ट पोजीशन पे देखिए यहाँ पे क्या है, are not है। ठीक है, तो R naught as it is लिख लिया। फिर थ्री फाइव और सेवन पोजीशंस पर हमने देखना है, तो देखिए थर्ड पोजीशन पे क्या है, वन है। ठीक है, थर्ड पोजीशन पे क्या है हमारे पास, वन है। यहाँ पे थर्ड पोजीशन पे क्या है, वन है। Then आपके पास फिफ्थ पोजीशन पे आप देखें तो ज़ीरो है। Then seventh position पे क्या है, वन है। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं वन ज़ीरो वन। ठीक है, एक पोजीशन पे वन है, then zero है और then one है। इसी तरह से आर वन के लिए लिख लेते हैं। आर वन के लिए हमारे पास क्या है, आर वन के लिए टू थ्री सिक्स सेवन। ठीक है, अभी आर वन के लिए अगर हम देखें तो two three six seven position है। ठीक है, तो टू थ्री सिक्स सेवन पे अगर देखें two three six and seven, two पर क्या है R one and then three पे क्या है वन, उसके बाद सिक्स सेवन पे क्या है वन वन अगेन। ठीक है, are to के लिए क्या है, are to के लिए हमारे पास फोर फाइव सिक्स सेवन है। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास ये चार हैं लोकेशंस, तो R two then zero and then one and then one.
ठीक है, ये हमने लिख लिया। ठीक है, ये हमने लिख लिया। अब इनकी वैल्यूज़ कैसे कंप्यूट करेंगे? इनकी वैल्यूज़ अब आप कंप्यूट करेंगे। यहाँ पे हम बाय डिफ़ॉल्ट लगाते हैं इवन पैरिटी। क्या लगाते हैं? इवन पैरिटी यूज़ करते हैं। ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट हम क्या यूज़ करते हैं? इवन पैरिटी यूज़ करते हैं। तो देखिए, अगर इवन पैरिटी यूज़ करें तो यहाँ पे ऑलरेडी क्या है? इवन वंस हैं, इवन नंबर ऑफ वंस हैं, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? Are not की वैल्यू हो जाएगी ज़ीरो। यहाँ पे आप देखें तो थ्री वंस हैं, that means एक वन हमें और चाहिए इवन बनाने के लिए, इवन नंबर ऑफ वंस बनाने के लिए। तो आर वन को हम क्या लेंगे? वन लेंगे। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो टू वंस हैं, ऑलरेडी इवन है, सो हम इसे क्या लेंगे? ज़ीरो लेंगे। ठीक है, इसे क्या लिया हमने? ज़ीरो लिया। तो अब देखिए यहाँ पे अब हम इसे क्या करते हैं? फिल करते हैं, तो जो हमारा नंबर है वो क्या बन जाएगा? One one zero. R two की वैल्यू क्या है? Zero. Then we have one, one fill करेंगे, then R one, R one क्या आया हमारे पास? वन आया, एंड then हमारे पास है आर ज़ीरो. ठीक है, तो आर ज़ीरो क्या आया है? ज़ीरो आया। ठीक है, तो ये आपका क्या बन गया? कोड वर्ड बन गया। ठीक है, ये क्या बना? कोड वर्ड बन गया। ठीक है, तो हमने यहाँ पे देखिए क्या रहेगा प्रोसेस पूरा। सबसे पहले तो डेटा वर्ड देखा क्या है, कितने बिट्स का है, उसके अकॉर्डिंग हमने फाइंड आउट किया कितने हमारे रिडंडेंट बिट्स होंगे और फाइंड आउट किया कि कितने हमारे कोड वर्ड्स होंगे। ठीक है, कितने बिट्स का हमारा कोड वर्ड होगा। ठीक है, उसके बाद हमने देखा कि कौन-कौन सी पोजीशंस रहेंगी रिडंडेंट बिट्स के लिए, उन पोजीशंस के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे फाइंड आउट कर लिया। ठीक है, R two raise to power zero one two ये हमेशा सेम ही रहेंगी वैल्यूज़। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या किया, इनकी वैल्यूज़ को पुट कर दिया और अकॉर्डिंगली हमने फाइंड आउट कर लिया कि किन किन बिट्स से इनको फ़र्क पड़ रहा है। ठीक है, अभी किन किन बिट्स से फ़र्क पड़ रहा है तो अकॉर्डिंगली हमने वो बिट्स लिखे और उन बिट्स के साथ हमने क्या लिखा है कि इवन पैरिटी के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या बिट आनी बनती है। अब देखिए यहाँ पे ज़ीरो वन ज़ीरो बन रहा है, are not zero बनेगा, आर वन वन बनेगा एंड are to क्या बन रहा है, ज़ीरो बन रहा है। तो हमने ये वैल्यूज़ क्या कर दी, इसमें पुट कर दी। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या आ गया है, कोड वर्ड आ गया। ठीक है, क्या आ गया, ये कोड वर्ड आ गया। यहाँ से इरेज कर देते हैं एक बार। ठीक है, ये क्या आ गया, कोड वर्ड। अब नेक्स्ट क्या करना है हमने, ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्या करेंगे। नेक्स्ट देखिए जब कोड वर्ड आ गया, अब हमें क्या करना है, अब रिसीवर एंड पे चेक होगा। ठीक है, अब क्या होगा, रिसीवर एंड पे क्या होगा, ये चेक होगा कोड वर्ड। ठीक है, अब देखिए रिसीवर एंड पे कैसे चेक करना है। रिसीवर एंड पे सपोज ये one zero zero one one zero की बजाय कुछ और पहुंचा। ठीक है, यहाँ पे एक और वन होगा। ठीक है, वन वन था ना। ठीक है, तो ये one one zero zero one one zero, ठीक है, ये हमारा कोड वर्ड है। लेकिन इंस्टेड ऑफ this अगर सपोज रिसीवर के पास पहुंचा है वन वन वन, ठीक है, यहाँ पे हम वन कर देते हैं, then आपके पास ज़ीरो वन वन ज़ीरो।
बाकी क्या है? सेम ही है, ठीक है, बाकी सेम है, ठीक है। अब रिसीवर के पास ये पहुँचा है, ठीक है। तो अब हम कैसे चेक करेंगे? देखिए यहाँ पे हम क्या कैलकुलेट करेंगे, सी वन, सी टू और सी थ्री कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। क्या कैलकुलेट करेंगे? सी वन, सी टू और सी थ्री कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पे सी वन किसके किसके ऊपर बेस्ड था? देखिए यहाँ पे जो are not था उसमें कौन कौन से थे? One five, one three five seven, ठीक है, आर वन आर यस. तो देखिए यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, वन थ्री फाइव और सेवन, इन तीनों बिट्स को चेक करेंगे। Then C to पर हम किन बिट्स को चेक करेंगे, जो यहाँ पे थी टू थ्री सिक्स और सेवन को चेक करेंगे। और आर सी थ्री के लिए हम किसे चेक कर रहे हैं, फोर फाइव सिक्स सेवन को चेक कर रहे हैं, ठीक है। जो पहले का प्रोसेस था वो हमारा कंप्लीट हो गया, कोड वर्ड हमने फाइंड आउट कर लिया। अब रिसीवर एंड पे क्या होगा, हमारा ये कोड वर्ड चेक होगा, ठीक है। तो इस वाले केस में Hamming code में हम डिटेक्ट भी कर रहे हैं और साथ ही साथ करेक्ट भी कर रहे हैं, ठीक है। Hamming code में हम डिटेक्ट भी करेंगे और क्या करेंगे, साथ के साथ करेक्ट भी करेंगे, ठीक है। तो ये Hamming code आपका दोनों ही चीज़ों के लिए यूज होता है, डिटेक्शन एंड करेक्शन के लिए बेसिकली, ठीक है। वैसे हम करेक्टिंग कोड बोल देते हैं, लेकिन दोनों ही चीज़ों के लिए ये यूज होता है, डिटेक्शन के लिए भी और करेक्शन के लिए भी। तो देखिए अब हम डिटेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब अभी हम डिटेक्शन का काम कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे जब ये वाला पहुंचा रिसीवर एंड पे, हमने क्या लिया, सी वन, सी टू और सी थ्री। अब इन तीनों से हम क्या चेक कर रहे हैं, देखिए वन थ्री फाइव सेवन, यहाँ पे अगर हम वैल्यूज देखें वन थ्री फाइव सेवन पे, तो कौन कौन सी वैल्यूज हैं, वन पर ये है, थ्री पर ये है, फाइव पर हमारे पास ये है और सेवन पे हमारे पास ये है। That means हमारे पास कौन कौन सी वैल्यूज है, अगर सी वन के लिए देखें ज़ीरो है हमारे पास, then one है एंड then one है और फिर हमारे पास क्या है, वन है। तो यहाँ पे देखिए थ्री वंस हैं हमारे पास, कितने वंस हैं, थ्री वंस हैं। That means एक वन हमें और चाहिए पैरिटी के लिए, ठीक है, एक वन चाहिए हमें और। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, सी टू है टू थ्री सिक्स सेवन। तो देखिए two three and six seven, ठीक है, टू थ्री सिक्स सेवन भी हमारे पास क्या है, फोर वंस है। That means हमारा इवन पैरिटी यहाँ पे सेटिस्फाई हो रहा है, मतलब इवन नंबर ऑफ वंस है, जीरो हम यहाँ पे ऐड करेंगे। Then हमारे पास आता है सी थ्री। तो देखिए यहाँ पे क्या है, फोर फाइव सिक्स सेवन। तो हम यहाँ पे अगर देखें फोर फाइव कौन सा है, ये सिक्स सेवन ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, one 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 zero, sorry zero, ठीक है। तो ये क्या बना आपके पास, वन बना, ठीक है। इवन पैरिटी के लिए हम क्या ऐड करेंगे, वन ऐड करेंगे, ठीक है। तो ये क्या बता रहा है, अब यहाँ से देखिए आपको क्या मिला है, वन जीरो वन मिला है। क्या मिला है, वन जीरो वन मिला है। That means जो आपका एरर है वो कौन से बिट पर है, फिफ्थ बिट पर है, ठीक है, फिफ्थ लोकेशन पर है। तो यहाँ से अगर हम काउंट करें वन टू थ्री फोर और फाइव, ठीक है, तो यहीं पर आप देखें आपका क्या है, एरर है, ठीक है। यही बिट अगर हम देखें यहाँ पे हमारा क्या है, चेंज है, यही वाले बिट को हमने चेंज किया था यहाँ पे, बाकी बिट्स आपके क्या थे, सेम थे, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या मिला कि किस तरह से हमने फाइंड आउट किया कि कौन से बिट में एरर है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हमने कोड वर्ड बना लिया, कोड वर्ड निकाल लिया, then कुछ नहीं करना है, सिंपली हमने क्या किया है, C one C two C three लिखा और जो उसमें हमने लिए थे लोकेशंस वही लोकेशंस यहाँ पे ले रहे हैं और उन जो भी उन लोकेशंस पर बिट्स हैं वो लिख लिए। अभी यहाँ पे हम बाय डिफ़ॉल्ट हमने बात की कि इवन पैरिटी ही यूज़ करते हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पे ज़ीरो वन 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 है तो थ्री टाइम्स वन है तो वन लिख लिया, और अभी यहाँ पे फोर टाइम्स वन है तो हमने क्या किया, ज़ीरो लिखा, और थ्री टाइम्स वन है तो अगेन वन लिखा, ठीक है। तो ये क्या बन गया हमारा, वन ज़ीरो वन बन गया। वन ज़ीरो वन से हमें क्या पता चला कि हमारा जो एरर है वो कौन से नंबर वाली बिट में है, फिफ्थ नंबर वाली बिट में है, ठीक है। तो फिफ्थ नंबर वाली बिट क्या है हमारी, ये वाली है, तो इस वाले बिट को हम क्या करेंगे, चेंज कर देंगे और उससे हमारे पास क्या आ जाएगा, जो करेक्ट हमारा कोड है, जो हमारा करेक्ट डेटा है वो आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम Hamming code को यूज करते हैं एरर करेक्शन के लिए।